जब Sachin Tendulkar भारतीय टीम के लिए इंटरनेशनल लेवल पर खेला करते थे तो न केवल वो ओपनर होते थे बल्कि टीम इंडिया के लिए एक गोल्डन आर्म होते थे। जब भी टीम इंडिया को विकेट की जरूरत होती थी तो कप्तान उन्हें गेंद पकड़ाता था और एक विकेट पाता था। बड़ी पार्टनरशिप तोड़ते थे वो। कई बार उन्होंने इस तरह का कारनामा किया और इंटरनेशनल लेवल पर उनके नाम 200 विकेट हैं। लेकिन इतनी महान हस्ती होने के बावजूद, इतने बड़े-बड़े रिकॉर्ड अपने नाम रखने के बावजूद Sachin Tendulkar को एक बात की कसक थी, वो यह कि IPL में उनके नाम एक भी विकेट नहीं था। लेकिन यह कसक पूरी हुई हैदराबाद के खिलाफ, जब उनके बेटे ने मुंबई इंडियंस के लिए खेलते हुए एक विकेट झटका और यह विकेट कोई आम नहीं था, बेहद खास था। यह विकेट था Bhuvneshwar Kumar का और Bhuvneshwar Kumar का एक बेहद खास कनेक्शन है Sachin Tendulkar से। जी हां, इसके लिए थोड़ा सा आपको पास में जाना पड़ेगा। दरअसल रणजी ट्रॉफी के एक मुकाबले में Sachin Tendulkar को Bhuvneshwar Kumar ने डक पर आउट किया था और ऐसा पहली बार हुआ था कि Sachin Tendulkar रणजी ट्रॉफी में डोमेस्टिक क्रिकेट में डक पर आउट हुए थे और इस विकेट को लेने के बाद Bhuvneshwar Kumar हीरो बन गए थे। हर कोई उनके बारे में जानने लगा था, बड़े से बड़ा क्रिकेट विशेषज्ञ भी उनकी तारीफ करते नजर आया था। Sachin Tendulkar को इस तरह से आउट करना आसान नहीं था, लेकिन Bhuvneshwar Kumar ने यह कर दिखाया था। और अब जब मुंबई इंडियंस के लिए Arjun Tendulkar अपना सिर्फ दूसरा मैच खेल रहे थे तो मुंबई इंडियंस के कप्तान रोहित शर्मा ने आखिरी ओवर में 20 रन बचाने के लिए गेंद पकड़ाई Arjun Tendulkar को। यह अपने आप में एक संयोग था। हो सकता है कि यहां पर कोई और विकल्प होता तो रोहित शर्मा शायद युवा अर्जुन के हाथ में गेंद नहीं देते, लेकिन तेज गेंदबाज के तौर पर उनके पास विकल्प एकमात्र Arjun Tendulkar मौजूद थे और Arjun Tendulkar ने न केवल वो 20 रन बचाए, मुंबई इंडियंस को जीत दिलाई, बल्कि पांचवीं गेंद पर Bhuvneshwar Kumar को आउट भी किया। और इस आउट करने के साथ ही उन्होंने IPL में अपने विकेटों का खाता खोला, पहला विकेट लिया। इसके साथ ही Sachin Tendulkar को वो बड़ी खुशी भी दे दी। सचिन ने मैच के बाद ट्वीट किया, टीम को बधाई दी और साथ में एक और लाइन लिखी जो उनके दिल की कसक थी। उन्होंने लिखा कि और तेंदुलकर के नाम IPL में एक विकेट हो गया है। जी हां, बिल्कुल, यहां उनका इशारा बेटे के उस विकेट से था और उस विकेट को वो अपना मान रहे हैं। तो यह थी Arjun Tendulkar के पहले विकेट की कहानी, IPL डेब्यूट विकेट की कहानी।